Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों आजकल तो आप सभी बहुत ज़्यादा टाइम बिताते हैं YouTube पे, लेकिन एक टाइम ज़रूर था पहले जब आप सभी मंडराते थे अपने Television के चारों तरफ अपने फेवरेट TV शो को देखने के लिए या फिर किसी मूवी को एंजॉय करने के लिए। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये TV काम कैसे करता है? मतलब कैसे बिना किसी लैग के, बिना किसी बफरिंग के आप जो चाहें अपने TV में चैनल्स देख पाते हैं। आज दोस्तों आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए और मैं आपसे बात करने वाला हूं Satellite TV के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको इसमें आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि जो TV है वो हम नॉर्मली डिवाइड करते हैं तीन अलग-अलग वैरायटीज़ में। सबसे पहला है Broadcast TV, उसके बाद में आता है Cable TV और उसके बाद में आता है Satellite TV. और आजकल तो हम IPTV वगैरह बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं, लेकिन फिर भी Satellite TV बहुत ज़्यादा कॉमन बन चुका है। दोस्तों पहले का आप टाइम याद कीजिए जब हमारे पास में सिर्फ रेडियो होता था और उसके बाद में जब TV आया तो एक बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन था कि आप अपने घर बैठे-बैठे पूरी दुनिया भर की खबर रख सकते हैं, सामने आप स्क्रीन पे चलती हुई वीडियोस जो है वो देख सकते हैं। तो मतलब ये एक बहुत ही कमाल की चीज थी और उस टाइम पे हम काम में लेते थे ब्रॉडकास्ट Television का। दोस्तों एक छोटे टाउन में, किसी छोटे शहर में आपको एक TV एंटीना आज भी शायद दिखता होगा अपने किसी सिटी में कि हाँ यहाँ पे ये पुराना TV एंटीना है, बहुत ही ऊंचा होता था और वहां से वो सिग्नल्स को फैलाता था जिससे आप अपने घर बैठे हुए उस एंटीना को एडजस्ट करने के बाद में TV देख पाते थे। दोस्तों उस टाइम पे Satellite TV इतना पॉपुलर नहीं था और अगर आप देखेंगे तो पूरे शहर में अगर आप गिन लेंगे तो मुश्किल से आपको कुछ ही लोग मिलेंगे जिन्होंने अपने घरों में बड़े-बड़े रिसीवर्स लगा रखे थे, जो बड़े-बड़े एंटीनाज थे वो लगा रखे थे और वो बाद में कुछ सिग्नल्स को कैच करते थे, कुछ फ्री होते थे, कुछ पेड होते थे और ऐसे में वही लोग बाद में लोकल एरियाज में कई बार डिस्ट्रीब्यूट भी करते थे केबल्स के जरिए उन्हीं चैनल्स को। तो दोस्तों ये कंसेप्ट आ गया है। उसके बाद में आया Cable TV, जहां पे कमर्शियल तरीके से घर घर केबल नेटवर्क पहुंचा, जहां पे आपको और अच्छे से चैनल्स मिल जाते हैं, आपको अपने घर पे ऊपर कोई एंटीना लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि केबल का तार आएगा और आप उसके थ्रू देख पाएंगे। लेकिन यहाँ पे इसकी रीच भी इतनी नहीं हुई, क्योंकि पहली बात तो ये कि जो Broadcast TV है वो तो वैसे भी लिमिटेड है किसी एक शहर के लिए, किसी एक गांव या कस्बे के लिए। अब ऐसे में अगर आप किसी रिमोट एरिया में हैं तो वहां पे नहीं तो कोई आप तक केबल लेके आएगा, नहीं कोई आप तक उसका सिग्नल पहुंचा पाएगा जो उस टावर से निकल रहा है एक Broadcast TV के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों हमने शुरुआत कर दी Satellite TV की। यहाँ पे हम काम में लेते हैं जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट्स को, यानी कि ये जो सैटेलाइट्स है ये धरती के साथ में परफेक्टली अलाइंड है, वो अपनी पोजीशन कभी भी लूज नहीं करती हैं। और ऐसे में दोस्तों होता यह है कि मान लीजिए आज अगर आप यूज करते हैं DishTV, Airtel, Tata Sky, Videocon वगैरह वगैरह, तो ऐसे में आप अपने लिए एक छोटा एंटीना लगाते हैं और वो जो रिसीवर है वो दोस्तों सिग्नल्स रिसीव करता है ऊपर आकाश में satellite से और वहां तक सिग्नल पहुंचाए जाते हैं जमीन पे जो ब्रॉडकास्ट स्टेशन है वहां से।
अब ऐसे में आप ये मत सोचिए कि जो सैटेलाइट्स हैं वहां से तो हमारे पास में internet भी आ जाएगा, वो जो TV है वो बड़े ही ज़्यादा अच्छी बैंडविड्थ को Support करते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप सिर्फ वही देख पाते हैं जो आपको दिखाया जाता है, यानी कि जितने भी चैनल्स हैं उन सब की दोस्तों जो डेटा स्ट्रीम्स आ रही हैं उनको एनकोड किया जाता है, वहाँ पर उनको कंप्रेस किया जाता है और उसके बाद में उनको छोड़ दिया जाता है ऊपर सैटेलाइट्स की तरफ, और बाद में वहां से दोस्तों रिफ्लेक्ट होने के बाद में सिग्नल सैटेलाइट्स कुछ अपने एम्पलीफाई भी करती हैं, वो ज़मीन की तरफ फैलाती हैं और उसके बाद में आपको आपका जो डिश एंटीना है उसको एक पर्टिकुलर एंगल पे अलाइन करना होता है, आपको उसकी पोजीशन देखनी पड़ती है। फाइनली वहां पे जो एंटीना है आप सभी जानते हैं बहुत ही कॉमन है, जो कि है पैराबोलिक एंटीना, जहां पे सिग्नल्स आएंगे वो फोकस करेंगे आपके सेंट्रल पार्ट में और वहां पे जो एलएनबी है उसके थ्रू आपके सिग्नल्स जो है वो पहुंच जाएंगे आपके Set top BOX में और वहां पे वापस से उनको डिकोड किया जाएगा, वो जो कंप्रेस सिग्नल है उनको इस फॉर्मेट में लेके आया जाएगा कि आपका TV उनको प्ले कर पाए और उसके बाद में आप अपने TV पे देख पाते हैं अपना फेवरेट शो। वहां पे एक व्यूइंग कार्ड भी होता है जिसके थ्रू ऑथेंटिकेट किया जाता है कि आपका कौन सा प्लान है, क्या चैनल्स आपको दिखाए जाने हैं, कौन से आपको दिखाए नहीं जाने हैं। तो ये सभी चीजें कुछ इस तरीके से काम करती हैं। लेकिन क्या इतना ही सब कुछ है? जी नहीं दोस्तों, इसके अलावा आगे चल के तो हम IPTV की बात करते हैं, जहां पे आपको कुछ भी नहीं चाहिए, सारा काम हो रहा है internet के जरिए। आपके घर पे सिर्फ एक वायर आ रहा है और आप उसी के थ्रू अपना TV भी यूज कर रहे हैं, आप उसी के थ्रू अपना internet भी यूज कर रहे हैं, आप उसी के थ्रू अपना फोन भी यूज कर रहे हैं। तो ये जो टेक्नोलॉजी है ये भी काफी तेजी से बढ़ रही है, बहुत सारे सिटीज में है, बहुत सारे कंट्रीज में है, धीरे धीरे शायद आप तक भी पहुंच जाएगी। लेकिन फिलहाल के लिए तो आपके लिए बेस्ट पॉसिबल चीज यही है कि आप फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए इंडिया में है तो आप इंडिया के किसी भी कोने में हो, वो जो satellite है आप उसकी रेंज के अंदर आते हैं और आप बड़े आराम से अपना फेवरेट शो देख पाएंगे। मान लीजिए वही एक सैंपल के लिए फॉर एग्जांपल Tata Sky है या फिर DishTV है या फिर Airtel TV वगैरह है, उसका एक Set top BOX और उसकी एक जो लोकल जो रिसीवर है, बेसिकली जो एंटीना है वो हालांकि उसका नहीं, वो किसी का भी हो सकता है, वो लेके मैं चला जाता हूँ यूएस। तो क्या यूएस में मैं DishTV को देख पाऊंगा? जी नहीं, क्योंकि जो satellite है उसकी कवरेज वहां तक नहीं है। लेकिन हाँ, इंडिया के अगर मैं आसपास रहा थोड़ा बहुत तो डेफिनेटली मैं देख पाऊंगा, because मेरे को वहां पे उसके सिग्नल्स मिल जाएंगे। अदरवाइज तो भाई मैं दुनिया के किस कोने में, satellite तो मेरे ऊपर है नहीं, तो मैं कहां से एंजॉय कर पाऊंगा इस TV को। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा satellite Television के बारे में। Internet काम नहीं कर सकता satellite से, उसके लिए हमें चाहिए मोटी मोटी केबल्स जो कि चल रही हैं पूरे समुद्र के नीचे, जो कितनी ज़्यादा डेटा स्ट्रीम्स को मैनेज कर पाती हैं और आपको मिलती है बहुत ही कमाल की internet स्पीड्स। क्या स्पीड मिलती है बताना मुझे। दोस्तों फिलहाल के वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपका कोई सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक या Share नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही वीडियोज लेके आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।